इंडिया ने अपनी ब्रमोस सुपसोनी क्रूज मिसाइल के एक्सपोर्ट का पहला कॉंट्रेक्ट फिलिपिन्स के साथ साइन किया था जनवरी 2022 में ये डील साइन की गई और इंडिया की ब्रमोस Aerospace Private Limited ने फिलिपिन्स के Department of National Defense के साथ ब्रमोस के शोर बेस्ट एंटी शिप मिसाइल सिस्टम की दो यनिट्स डिलिवर करने का कॉंट्रेक्ट साइन किया और अभी फिलिपिन्स इंडिया के Advanced Light Helicopters दुरूफ को भी एक्वार करने की सोच रहा है अभी रिसेंटली फिलिपिन्स के प्रेजिडेंट फॉर्डिनेंड मार्कोस और इंडिया's Ambassador to the Philippines शंभू कुमारान की मीटिंग हुई थी जहाँ पर इंडिया ने अपने Advanced Light Helicopter दुरूफ फिलिपिन्स को ओफर किये थे दरसल फिलिपिन्स अपनी कोस्टगार की कैपेबिलिटीज बढ़ाने के लिए साथ हैलिकॉप्टर की एक वैरिंग के प्रसेस में है और इस साल अगस्त में HAL ने फिलिपिन्स के कोस्टगार चीफ एडमिरल आर्टेमियो के लिए धुरूफ की एक कस्टमर डेमेंस्टेशन फ्लाइट भी कंड़क्ट करवाई थी और उसके बाद से ही फिलिपिन्स कोस्टगार इंडिया के इस अडवांस्ट लाइट हेलिकॉप्टर में काफी इंट्रेस्टड है अडवांस लाइट हेलिकॉप्टर धुरूफ एक मल्टी रोल और मल्टी मिशन हेलिकॉप्टर है जिसके डिजाइनिंग एंड डेवलप्मेंट हिंदोस्तान अरणाटेक्स लिमिटर द्वारा की गई है इसके चार वेरियंट्स हैं ALH MK1, ALH MK2, ALH MK3 और MK4 धुरूफ को कई तरह के मिशन्स जैसे के flood relief and rescue operations, troop transport, cargo movement, evacuation और maritime roles के लिए यूज किया जाता है और इसकी सबसे important capability ये है कि ये all weather helicopter है इसको हर तरह के weather चाहे वो sea level के operations हों चाहे higher altitude हिमालियास पर और कम से कम temperature से लेके ये desserts के high temperatures में भी operate कर सकता है धुरूफ के MK3 variant का एक special version है जो के specifically navy और coast guard के लिए design किया गया है और Philippines भी इसी variant में interested है अपनी coast guard के लिए धुरूफ के dedicated variant को maritime surveillance और coastal security operations के लिए design किया गया है और इसको navy और coast guard के challenging tasks जैसे के search and rescue के लिए use किया जाता है और इसको किसी भी time day और night दोनों तरह की operations में use किया जा सकता है धुरूफ का एक MK4 version भी है रुद्र रुद्र एक armed या weaponized version है धुरूफ का जो के specifically army और air force की requirements के according design किया गया है आज इंडिया की defense forces के पास army, navy, air force और coast guard के पास 300 से ज़्यादा धुरूफ helicopters operate कर रहे है advanced light helicopter MK3 variant का radar system 120 nautical miles यानि के 200 plus kilometer की range तक की ships और boards को detect कर सकता है surveillance के अलावा इसको long range search and rescue operations के लिए भी use किया जाता है navy और coast guard के द्वारा President Marcos और शंभू कुमारान की meeting के बाद President ने कहा के वो इंडिया के इस offer को coast guard के साथ discuss करेंगे so future में Philippines के साथ 7 helicopters की ये deal possible हो सकती है और इसके बाद Philippines first country होगी जिसको इंडिया ALH Dhruv के MK3 variants export करेगा so इंडिया के defense exports को boost करने के लिए ये deal एक important deal होगी after the Brahmos contract काक कार। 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 झाल झाल